तो स्वागत है साथियों आप सभी का राजस्थान के सबसे लोकप्रिय चैनल study exam academy में। बहुत ही बड़ी यहाँ पर खुशखबरी है कि पीटीटी का फाइनली रिजल्ट जारी कर दिया गया है। जिन भी साथियों ने पीटीटी का एग्जाम दिया है वो अपना रिजल्ट किस प्रकार से देख सकते हैं, मैं पूरा आपको लाइव प्रूफ बताने वाला हूँ। यदि आपके पास रोल नंबर है तो आप रोल नंबर की मदद से या अपने नाम के द्वारा अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से। सबसे पहले आपको ऑफिशियल साइट पर आना है, इसका लिंक मैं आपको बता दूंगा कहां से देखना है, क्या करना है। और इस लिंक पर आने के बाद साइट पर आने पर यहां पर आपको मिलेगा PTET result 2020, यहां पर न्यू लिखा हुआ है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। हो सकता है साथियों साइट बहुत धीरे चल रही है, इसकी वजह से आपको रिजल्ट निकालने में थोड़ा वक्त यानी टाइम लग सकता है, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पर साइट बहुत ही ज़्यादा धीरे चल रही है। ये देखो आप वहाँ यहाँ पर फिर से सर्वर बिल्कुल डाउन हो चुका है। बड़ी मुश्किल से इतनी साइट खुली थी लेकिन फिर से सर्वर डाउन हो चुका है। लेकिन आपको अपना रोल नंबर डालने से आसानी से अपना रिजल्ट बाहर निकाल देख सकते हो साइट के ऊपर। मैं इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। इससे पहले आप यदि चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आने वाली आपकी ऑफिशियल कट ऑफ की कितनी कट ऑफ रही है, कितने नंबर आपके आ रहे हैं तो आपका सिलेक्शन हो सकता है, पूरी मैं जानकारी आपको दे सकूँ, सबसे पहले आपको वीडियो मिल सके, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करना ज़रूर। मैं यहाँ पर पूरा प्रयास कर रहा हूँ ताकि आपकी साइट खुल सके और आपका रिजल्ट हम निकाल सकें। काफ़ी स्टूडेंट्स के रोल नंबर भी है मेरे पास, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल भी सर्वर बिल्कुल भी यहाँ पर डाउन है, साइट यहाँ पर ओपन नहीं हो पा रही क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पर एक साथ प्रयास कर रहे हैं। इस बार देखो जो ऑफिशियल कट ऑफ कितनी रहने की संभावना है, ज़्यादा बिल्कुल यहाँ पर पीटीटी का जो है मेरिट बिल्कुल ज़्यादा रहने की कोई संभावना नहीं। कोरोना महामारी के चलते स्टूडेंट कोचिंग नहीं कर पाए, काफ़ी स्टूडेंट जिन्होंने तैयारी भी नहीं की ऐसे एग्जाम में बैठ गए थे। ज़्यादा इस बार मेरिट भी नहीं रहेगी, इसलिए आप साइट पर आराम से जाकर देख भी सकते हैं साथियों। साइट का लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या आप यहां पर सर्च कर सकते हैं PTET 2020। जैसे ही सर्च करोगे गूगल पर जाकर आप आराम से अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं।